ये हैं भारत में ऑस्ट्रेलिया के नए डिप्टी हाई कमिशनर ने जैसे ही अपना पद्भार समभाला उसके बाद वो एक खास अंदाज में दिखें उन्होंने एक खास आटो तयार की और उसी आटो से वो पहुँच गए ऑस्ट्रेलिया के दूतावास पर भारत में ऑस्ट्रेलिया के दूतावास पर पहुचे नए डिप्टी हाई कमिशनर ने खास अंदाज में भारत के लोगों को नमस्ते किया सोशल मीडिया पर ये वीडियो तेजी से वारल हो रहा है 29 दिसंबर को नए डिप्टी हाई कमिशनर निकोलस माकाफरे ने इस वीडियो को पोश्ट किया है भारत में निक्ती के बाद पदभार ग्रहन करने वाले निकोलस खुद जब इरिक्षा चला कर पहुचे तो अब सोशल मीडिया की यूजर्स इससे बेहद पसंद कर रहे हैं इस वीडियो पर लोग अलग-अलग तरह से रियाक्ट कर रहे हैं कुछ लोग इससे अच्छा बता रहे हैं और कुछ लोग कह रहे हैं कि आखिर डिप्टी हाई कमिशनर को इरिक्षा चलाने की जरुरत क्यों पढ़ गई लेकिन जिस इरिक्षा से पहुचे हैं नए हाई डिप्टी कमिशनर वो इरिक्षा भी खास है अब समझते हैं कि आखिर इस वीडियो के आगे और पीछे आने की सबसे पहले उन्होंने क्या कहा उन्होंने कहा कि नमस्ते मैं निकोलस मनाकैफरी हूँ और मैंने भारत में आस्ट्रेलियाई उपहाई कमिशनर के पट पर अपना काम शुरू किया है और मैं यहां हमारे उतक्रिष्ट उत्चायूक्त फिलिप ब्रीन के साथ काम करने को लेकर रोमानचीत हूँ आम तोर पर भारत की सबकों पर आपको आटोज देखने को मिलेंगे इरिक्षा देखने को मिलेंगे लेकिन ये इरिक्षा दूतावास के भीतर पहुँचा है और चलाने वाले भी बेहत खास हैं औस्ट्रिलिया के नए डिप्टी हाई कमिशनर हैं तो ऐसे में इस दिक्षे की चर्चा पर बहुत हो रही है लेकिन सोशल मीडिया पर यूजर्स जो है इस वीडियो को देखकर अलग तरह से जाक कर रहे हैं आपको बता दें कि भारत में निकोलस मैकाफरे किस तरह से काम करेंगे इसको लेकर वो अपने ट्विटर पर लगातार पोस्ट कर रहे हैं और भारत में जैसे ही उन्होंने इस सवारी की इसका वीडियो उन्होंने अपने सोशल मीडिया हैनल से पोस्ट किया अब देखते ही देखते ये वीडियो सोचल मीडिया पर वैरल हो गया है और हमने इस वीडियो को आपके लिए खासतोर पर तयार किया है आपको कैसा लगा? नए डिप्टी हाई कमिशनर का ये वीडियो हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं बुरो रिपोर्ट भारत तक